हेलो गाइस तो आज मैं आप सभी को इंस्टेंट बर्फ़ी बनाने की रेसिपी आप सभी को सिखाने वाला हूँ। Milk Powder से बनेगी ये रेसिपी, लेकिन जैसे आप देख ही रहे हो सेम टू सेम बनेगी और बहुत इजी तरीका, ओनली 10 मिनट के अंदर अंदर हम बनाने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
सो हेलो गाइस, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का Soni kitchens में। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाले जो बटन है उसको जरूर दबा दें, ताकि हमारी जो आने वाली हलवाई वाली जो वीडियोस हैं वो आपको मिलती रहें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहले मैंने एक बाउल लिया है और इसमें हम डालेंगे चार चम्मच Coconut Powder. जी हाँ, Coconut Powder जो मार्केट में डेसिकेटेड Coconut Powder मिलता है ना, वो पाउडर आप यूज़ कर सकते हो और उसी से हम बनाने वाले हैं ये सारी रेसिपी। तो देखिए, अब हम सबसे पहले इसमें डालेंगे इलायची पाउडर कोकोनट के बाद, और उसके बाद चार से पाँच चम्मच इसमें हमें दूध डालना है। ये देखिए, ताकि जो दूध है वो कोकोनट अच्छे से एब्जॉर्ब कर ले और वो बिल्कुल कोकोनट सेट हो जाए। उसके बाद दो मिनट के लिए इसको मिक्स करके छोड़ देना है। तो देखिए, उसके बाद हम डालेंगे इसमें Milk Powder एक cup. ये कोई भी ब्रांड के आप Milk Powder ले सकते हो, ये सभी के घरों में होता ही है। तो उसके बाद इसको हम मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद ये बिल्कुल रेडी हो जाएगा। तो ज़रूरी नहीं है कि इतने दूध से आपका भी काम हो जाएगा, अलग-अलग ब्रांड के Milk Powder पर डिपेंड करता है कितना दूध लगेगा या कोकोनट में कितना दूध अब्जॉर्ब कर रहा है। तो यहाँ से अगर आपको ज़्यादा टाइट लगे या थिक लगे तो इसमें एक दो चम्मच दूध और डाल सकते हो, लेकिन हम दूध थोड़ा सा अभी और डालेंगे क्योंकि हमें अभी चीनी नहीं डाला है, तो चीनी भी थोड़ा सा हमें डालना पड़ेगा। तो चीनी मैं यहाँ पे थोड़ा कम ही यूज़ कर रहा हूँ, दो चम्मच मैंने चीनी डाला है। चीनी मैं कम इसलिए डाला है क्योंकि जो Milk Powder है वो मीठा होता है। अगर आपने खाया होगा वैसे ही Milk Powder तो आपको पता होगा ये मीठा होता है, तो इसमें मैं थोड़ा चीनी कम यूज़ कर रहा हूँ। उसके बाद चीनी के ऊपर एक से दो चम्मच हम इसमें दूध डाल देंगे और उसके बाद हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो देखिए बिल्कुल, अगर ये मिक्स फिर भी नहीं हो रहा है, मतलब फिर भी फिर भी अगर ये बिल्कुल बाइंडिंग नहीं सही से आ रही है तो एक चम्मच दूध आप और डालें। मैंने टोटल छः चम्मच दूध डाला है इसमें, तो ये बिल्कुल बाइंडिंग होने लग गया है। तो छः चम्मच दूध डाल ले एक ही बार में चाहे आप, या फिर धीरे धीरे करके डालें तो बहुत अच्छी बात है। तो ये देखिए बिल्कुल ये रेडी है और इसको क्या करना है, अच्छे से मैश कर लेना है ताकि इसमें थोड़ी शाइनिंग आ जाए बढ़िया से। मैश करने से शाइनिंग आएगी बढ़िया से। तो मैश कैसे करना है, पहले इस पहले इस तरीके से थोड़ा सा मैश कर लें और उसके बाद अपने हाथों में अपने हाथों में थोड़ा सा घी लगा ले, या घी या कोई भी ऑयल वगैरह जो भी आप यूज़ कर रहे हो वो भी लगा सकते हो। तो देसी घी लगा ले तो अच्छी बात है। तो घी लगा के अपने हाथों में दबा के इसको बिल्कुल अच्छे से मैश करना है। ये देखिए जैसे मैं कर रहा हूँ ना, इसी तरीके से आपने भी बिल्कुल इसी तरह से मैश करना है। तो मैश करने के बाद ये बिल्कुल रेडी हो जाएगा, इसमें शाइनिंग बहुत बढ़िया सी आ जाएगी, बिल्कुल प्लेन बर्फ़ी की तरह। और उसके बाद मैंने यहाँ पर एक प्लेट लिया है और प्लेट का मैं बैक साइड यूज़ करूँगा, क्यों हमारे पास बर्फ़ी थोड़ी है ना, तो बैक साइड यूज़ कर लेते हैं। तो बैक साइड पे मैंने इसके घी लगा दिया है ताकि ये चिपके ना और अच्छे से जब हम इसको कट करके निकालें तो वो ईज़िली निकल आए। तो बस अब हम क्या करेंगे, अपने हाथों पे भी घी लगा लेंगे और हाथों से थोड़ा सा और अच्छे से इसको शेप देंगे। जो भी शेप का आप इसके ऊपर बनाना चाहते हो, बर्फ़ी जो भी शेप की आप बनाना चाहते हो उस टाइप से आप इसको शेप दे के आप इसके ऊपर जमने के लिए छोड़ सकते हो। वैसे तो ये पाँच मिनट में जमने वाली बर्फ़ी है, पाँच मिनट में क्या पाँच मिनट से पहले ये, ये जम जाएगी अगर आप इसको, लेकिन फिर भी ये बनाने के बाद आप पाँच मिनट के लिए फ्रिज में ज़रूर रख दें। तो मैंने यहाँ पे पहले ड्राई फ्रूट इसके ऊपर डाल दें और ड्राई फ्रूट को अच्छे से हाथों से दबा देना है ताकि इसके ऊपर चिपक जाए, या फिर बेलन से हल्का सा बेल देना है ताकि और अच्छे से चिपक जाए। तो पाँच दस दस मिनट के लिए टोटली आप इसको आप चाहो तो फ्रिज में रख दो, उसके बाद इसको हम कट करेंगे। तो फ्रिज में रखने के बाद मैं इसको कट करने जा रहा हूँ दस मिनट के बाद। दस मिनट के लिए मैंने ओनली रखा था और इसके पहले तो साइड को निकाल देते हैं हम काट के। ये देखिए कितना बढ़िया है ना, बिल्कुल फ्लफी टाइप का अंदर से लगेगा और फूला हुआ रहेगा अंदर से थोड़ा सा। और इसी टाइप की जो बर्फ़ी है वो बहुत बढ़िया लगती है। और खोए वाली जो बर्फ़ी होती है वो तो चलो उसकी तो बात ही कुछ नहीं है, लेकिन ये वाली बर्फ़ी इसमें कोकोनट का फ्लेवर भी है। कोकोनट आप चाहो तो स्किप कर सकते हो, उसकी जगह आप ड्राई फ्रूट वगैरह जो भी आप दूसरा ड्राई फ्रूट आपको पसंद हो वो डाल सकते हो। तो ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है ना, मैं आपको तोड़ के दिखा रहा हूँ। और जैसे आप कोकोनट की जगह अगर कुछ और डालना चाहते हो तो उसको पाउडर के फॉर्म में डालें या फिर उसको हल्का सा दरदरा कूट के डाल दें। तो देखिए बिल्कुल हमारी बर्फ़ी वो रेडी है और इस टाइम पे आप इसको सर्व कर सकते हो। 10 मिनट के अंदर बनने वाली ये बर्फ़ी है और 10 मिनट में ही ये आप किसी भी गेस्ट को सर्व कर सकते हो। कभी-कभी अचानक मेहमान आ जाते हैं ना तो हमारे पास मिठाई वगैरह घर पे कुछ नहीं होता, तो इस तरह से आप 10 मिनट के अंदर अंदर बना सकते हो। And thank you so much guys, आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइए। और हाँ, चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, रोज़ ऐसी नई रेसिपीज़ मैं आप सभी के लिए अपलोड करता रहता हूँ, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।